भाजपा के दक्षिण उम्मीदवार यानी कि दक्षिण सीट, रायपुर दक्षिण सीट से उम्मीदवार को लेकर काफी ज्यादा संशय है और काफी ज्यादा लोग इस सीट के लिए जुट चुके हैं बृजमोहन अग्रवाल की एग्जिट के बाद। स्टेट पॉलिटिक्स से बृजमोहन अग्रवाल का एग्जिट जरूर हो गया होगा, लेकिन बृजमोहन अग्रवाल के रिकमेंडेशन के बिना इस सीट पर किसी भी उम्मीदवार के नाम को तय नहीं किया जाएगा, ये बात तो तय है। लेकिन कल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर ग्रुप कमेटी की मीटिंग हुई है भारतीय जनता पार्टी के कुशाभाऊ ठाकरे के हेडक्वार्टर्स में, स्टेट हेडक्वार्टर्स में, जिसमें भाजपा के प्रदेश प्रभारी नितिन नबीन और जो बिहार के कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं अब, वो आज वो कल पहुँचे थे और किरण देव सिंह, चीफ मिनिस्टर विष्णुदेव साय, इन सभी लोगों के साथ अरुण साव डेप्यूटी सीएम, ये सभी लोग उस कोर ग्रुप मीटिंग में शामिल थे। उस कोर ग्रुप मीटिंग में एग्जैक्टली क्या बातचीत हुई, क्या स्ट्रैटेजी बनाई जा रही है आने वाली इस बाईपोल और नगरीय निकाय चुनावों के लिए, आज हम वो इन्फॉर्मेशन आपको इस राउंड अप में देंगे। नमस्कार, जय जोहार, मेरा नाम सुमी केवल पटेल है, मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ छत्तीसगढ़ राउंड अप पर। और आज का जो राउंड अप है वो इंफॉर्मेटिव राउंड अप होने वाला है कि इंटरनल जो स्कूप है उस मीटिंग का वो हम आपसे साझा करेंगे। आ, तो आइए आगे बढ़ते हैं। कल की ये मीटिंग काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रही। नितिन नबीन छत्तीसगढ़ लोकसभा चुनाव के बाद कहीं ना कहीं पहली बार कल पहुँचे और कोर ग्रुप की इंटरनल ये मीटिंग थी जिसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट नेम्स यानी कि कैबिनेट मंत्री थे और दोनों डेप्यूटी सीएम थे, सीएम थे और जो भाजपा के अध्यक्ष है किरण सिंह देव वो भी इसमें मौजूद थे। इन सारे इंपॉर्टेंट नामों से ये इंटरनल कोर कमेटी ग्रुप है भारतीय जनता पार्टी की जो स्टेट में है और इनफैक्ट इस ग्रुप के साथ आने वाले नगरीय निकाय चुनावों के लिए बाईपोल जो रायपुर दक्षिण की सीट में होना है उसके लिए सारे इंपॉर्टेंट चीजों की स्ट्रैटेजी आउटलाइन की गई है और वो स्ट्रैटेजी इतनी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसी स्ट्रैटेजी के बेसिस पे नगरीय निकाय नगरीय निकाय चुनावों में काफी तैयारी के साथ उतरने की भाजपा बात कर रही है। तो जो स्ट्रैटेजी आउटलाइनिंग जो करनी थी चीजों की वो कल इस कोर ग्रुप कमेटी मीटिंग में हुई है। इनफैक्ट इस मीटिंग से बाहर आने के बाद नितिन नबीन ने मीडिया से भी बात करते हुए कहा कि नगरीय निकाय चुनावों में काफी तैयारी के साथ भारतीय जनता पार्टी उतरेगी। इस बार अपनी पूरी की पूरी ताकत झोंकने का उनका काफी प्लान चल रहा है और इसीलिए इस प्लान को एक खाका देने के लिए करिए कल ये कोर कमेटी ग्रुप मीटिंग हुई है जिसमें सभी ने अपने फीडबैक दिए हैं और ये बात तय किया गया है कि जितने भी कैंडिडेट्स होंगे जो नगरीय निकाय चुनावों में लड़ेंगे उनको पहले से ही अहेड ऑफ टाइम यानी कि आ, कुछ समय पहले ही उन्हें बता दिया जाएगा कि वो तैयार रहें चुनाव लड़ने के लिए और उसकी तैयारी के साथ ही वो आगे बढ़े और इनफैक्ट वो अपने अपने क्षेत्रों में जाना शुरू कर दें, लोगों से वहाँ पे उनके जितनी भी समस्याएँ हैं उनका समाधान निकालने की उन्हें स्ट्रैटेजी बताएँ और किस तरह से उनकी मदद करेंगे वो उस वार्ड को जीत लेने के बाद, ये सारी चीजें उन्हें बताई गई हैं कल। और इनफैक्ट उम्मीदवारों को काफी पहले बता दिया जाएगा ताकि ये सारी चीजें वो अहेड ऑफ टाइम कर सके और जनता का मूड समझ सके। और इनफैक्ट सारे कैंडिडेट्स के लिए सर्वे भी किया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी का एक काफी ट्रेडिशनल एक रूल है, संगठनात्मक उनका जो स्ट्रक्चर है वो काफी स्ट्रांग है और उसी वजह से कांग्रेस कहीं ना कहीं इस पूरे रेस में, ऑर्गेनाइजेशनल इस रेस में पीछे रह जाता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी काफी अच्छे से अपने संगठन को ब्लॉक लेवल तक मजबूत करते हुए चलती है और ये स्ट्रेंथ भारतीय जनता पार्टी का काफी साफ तौर पर लोकसभा चुनाव में देखने को मिला, इनफैक्ट असेंबली इलेक्शन में भी देखने को मिला, जब कोई नहीं कह रहा था कि भूपेश बघेल की सरकार वापस नहीं आ सकती। तो ये जो संगठन है, ये संगठन अपने आप को काफी तैयार रख रहा है और इसी स्ट्रैटेजी के तहत हर एक उम्मीदवार जिनको नगरीय निकाय चुनाव में उतारा जाएगा, जिनको रायपुर दक्षिण की सीट से उतारा जाएगा, ऐसे कुल मिला के पांच छह नाम है जिन पर कल अच्छे से डिसीजन लिया गया है, उनकी डिस्कशन की गई है कि ये पांच छह नाम है, इन्हीं को जीरो इन कर दिया गया है और उन्हीं को ही अब ऑब्जर्व किया जाएगा कि उनका काम, उनका कनेक्शन लोगों के साथ, वोटरों के बीच में उनके बीच की इमोशंस क्या है, वोटरों के बीच में क्या सेंटिमेंट है उन उम्मीदवारों को लेकर, और इसी सेंटिमेंट को भांपने के लिए सर्वे किया जाएगा। हर एक इलेक्शन से पहले भारतीय जनता पार्टी यही करती है, इनफैक्ट कोई भी पॉलिटिकल पार्टी यही करती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी बार बार ये सर्वे करती है। अगर एक सर्वे में एक्यूरेसी ना आए तो दूसरा सर्वे कराने से भी भारतीय जनता पार्टी पीछे नहीं हटती है। तो इसलिए रायपुर की भी पांच उम्मीदवारों के नाम सामने आए हैं। उन उम्मीदवारों के नाम अभी काफी इंटरनली जो संगठन है उनके बीच चल रहे हैं, बताना काफी मुश्किल होगा, लेकिन इन सारे उम्मीदवारों के पांच छह नाम जिनके डिस्कशन हुए हैं उन सभी के सर्वे कराए जाएंगे। काफी अभी से ही वो सर्वे शुरू हो जाएंगे और उन सर्वों के, उन सर्वे के रिजल्ट्स के बेसिस पर ही रायपुर दक्षिण के उम्मीदवार का नाम तय किया जाएगा। और ये बहुत आ, मुश्किल होने वाला है क्योंकि बृजमोहन के जाने के बाद, बृजमोहन ने ये सीट हमेशा से आठ बार लगातार 1990 से वो ये सीट लगातार जीतते हुए आए हैं। उनकी स्टेट पॉलिटिक्स से कहीं ना कहीं विदाई हो गई है, वो नेशनल पॉलिटिक्स में जा चुके हैं, अब वो एमपी बन चुके हैं और कहीं ना कहीं उनका जो नाम है आगे यूनियन कैबिनेट के लिए भी देखा जा रहा है, ऐसे इंटरनल सोर्सेस के हवाले से हमें जानकारी मिली है। लेकिन ये बात साफ है कि अब बृजमोहन के जाने के बाद बहुत बड़ा वॉइड है जो भारतीय जनता पार्टी को अब भरना है बृजमोहन अग्रवाल के नाम पर। किसी बनिया को यानी कि अग्रवाल कम्युनिटी को ही टिकट जाएगी या अब कोई और कास्ट पॉलिटिक्स बैठाया जाएगा, उसी बेसिस पे पांच छह नामों को जीरो इन करके अब उसी के नाम पे सर्वे कराया जाएगा। इनफैक्ट तिरंगा यात्रा भी निकाली जाएगी ग्यारह से चौदह अगस्त के बीच में, यानी इंडिपेंडेंस डे से जाते जाते यानी कि इंडिपेंडेंस डे वीक में तिरंगा यात्रा ब्लॉक लेवल पर निकाली जाएगी। इसके निर्देश भी नितिन नबीन ने कल इस मीटिंग में दे दिए हैं। और 12 से 14 अगस्त के बीच में सारे जितने भी बड़े बड़े फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके स्मारक को अच्छे से साफ कराया जाएगा। और इनफैक्ट 13 से 15 अगस्त के बीच में इन सभी को माला अर्पण भी किया जाएगा। और ये सारी चीजें ब्लॉक लेवल पर होंगी ताकि ब्लॉक लेवल पर एक सेंटिमेंट भारतीय जनता पार्टी का घर घर तक एक संदेश देने का वो अचीव हो जाए। इनफैक्ट अपनी गवर्नेंस की बात भी घर घर तक पहुंचाने की बात नितिन नबीन ने कही है। कहा है कि पिछले सात महीनों में विष्णुदेव साय ने जो भी काम किए हैं उनके मैसेजेस घर घर तक पहुंचाना है ताकि नगरीय निकाय चुनावों में भी उसका असर देखने को मिले। तो बिल्कुल इस तरह से ये जो स्ट्रैटेजी मेकिंग है भारतीय जनता पार्टी की, बिल्कुल बहुत पहले से हो गई है। अभी तक अनाउंस भी नहीं किया गया है कि बाईपोल रायपुर दक्षिण की सीट में कब होने हैं, नगरीय निकाय चुनाव कब होने हैं, लेकिन अंदेशा लगाया जा रहा है कि नवंबर दिसंबर में बाईपोल और नगरीय निकाय चुनाव हो सकते हैं। इनफैक्ट जिला अध्यक्ष और मेयर का जो चुनाव है, जिला अध्यक्ष और मेयर का डिसीजन को कौन बनेगा मेयर, और सबसे बड़ा ये एक, एक बहुत संशय बना हुआ है इस पर, तो ये डिसीजन भी बिल्कुल साथ में लिया जा सकता है। काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है इस बार, क्योंकि अगले पिछले पांच साल की अपेक्षा इस पांच साल में जो खेल है, पार्टी का स्ट्रैटेजी है, वो काफी बदल गई है। तो इसलिए अब देखना खास होगा कि आने वाले दिनों में भारतीय जनता पार्टी इन स्ट्रैटेजीज को इंप्लीमेंट कर पाती है कि ग्राउंड में, और अपना जो एक सेंस है, इमोशन है लोगों के बीच, वो स्ट्रॉन्ग कर पाती है कि नहीं। आज के राउंड अप में बस इतना ही। हम कल फिर हाजिर होंगे एक एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए मुझे और मेरे वीडियो जर्नलिस्ट राघवेंद्र पांडे को विदा दीजिए। नमस्कार, जय जोहार।